आइए शुरुआत करें। सभी प्रार्थना साथ ही दोहराइएगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मयं ददाति सोपदान्तिकम्। वन्दे अहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्यदेवं राधा कृष्ण पादान सहगण ललिता श्री विशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत श्री राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाय कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते नवयोगेन्द्र गोस्वामिनिति नामिने। नमस्ते प्रभुपाद देवे नाम संकीर्तन प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी समस्त देश तारिणे। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। सभी बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण कृष्ण हरे
हरे हरे
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे।
हरे हरे।
ग्रंथराज श्रीमद् भगवद गीता यथारूप की जय।
जय
भगवान श्री कृष्ण की वाणी भगवत गीता की जय।
जय
जय
श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय। श्रील अर्जुन जी महाराज की जय।
जय जय
श्रील प्रभुपाद महाराज की जय।
जय
श्री गुरु महाराज की जय।
जय
अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय।
जय।
तो श्रीमद् भगवद गीता यथारूप का ये पांचवा अध्याय है और अध्याय का शीर्षक है कर्म योग अथवा कृष्ण भावना भावित कर्म, और श्लोक संख्या है सतारह। सभी प्रयास कीजिए दोहराने का। तद्बुद्धयस्तदात्मानः
ततबुद्धस्य तदात्मानः
बुद्धिया तदात्मनः
तन्निष्ठः तत्परायणः
तत्निष्ठा तत्परायणः
तत्निष्ठा तत्परायण
गच्छन्ते पुनरावृत्तिम्
गच्छन्ति आपुन आवृतम्
गच्छन्ति पुनः आवृत्तिं
ज्ञान निर्धूत कल्मषः।
मुनिर्दूत कल्मषः
ज्ञाननिर्धूतकल्मषाः।
तद्बुद्धयस्तदात्मानः
ततबुद्धस्य तत् आत्मनः
तद्बुद्धिया तथात्मानं
तन्निष्ठस्तत्परायणः
तत्निष्ठा तत्परायण
तन्निष्ठास्तपरायणः
गच्छन्ते पुनरावृत्तिम्
गच्छन्ति पुनरावृत्तिं
गच्छन्ति अपन आवृतम्
ज्ञान निर्धूत कल्मषः।
ज्ञाननिर्धूत कल्मषः
ज्ञाननिर्धूतकल्मषा
तद्बुद्धयस्तदात्मानः
तद्बुद्धस्य तदात्मानः
तद्बुद्धिया तथात्मा
तन्निष्ठा तत्परायणः।
तत्निष्ठास्तत्परायणः।
गच्छन्ते पुनरावृत्तिम्।
गच्छन्त्य पुनरावृत्तिम्।
ज्ञान निर्धूत कल्मषः।
ज्ञान निर्धूतकल्मषः।
पढ़िए आप से भक्त कोई।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
जी हरे कृष्ण जी।
तद्बुद्धस्य तदात्मानः तत्निष्ठा तत्परायणः गच्छन्ति पुनः पुनरावृत्तिं ज्ञाननिर्धूतकल्मषः। हरे कृष्णा प्रभु जी।
ठीक हरे कृष्ण जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
जी हरे कृष्ण जी।
तत् बुद्धि तत् आत्मान तत्निष्ठा तत्परायणा गच्छन्ति अपुनरावृत्तं ज्ञान निर्धूत कल्मषः। हरे कृष्ण।
हम्म, हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्ण जी।
तत्बुद्ध्यस्तद आत्मान सत्य निष्ठा सत्यपरायणाः गच्छन्ते पुनरावृत्तिं ज्ञान निर्धूत कल्मषाः। हरे कृष्ण प्रभु जी।
हरे कृष्ण। सत नहीं है स आधा है ना तो वो हलंत में फिर आगे बोला जाता है पहले वाले शब्द के साथ। जैसे आत्मान न स आधा जो है वो न के साथ हलंत में बोला जाता है। आत्मान ऐसे ही निष्ठा सब जो है वो एक तरह से साइलेंट जैसे उसे पूरा शब्द की तरह नहीं बोला जाता उसको। निष्ठा तत्परायण जो आधे पढ़ी आगे।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्ण जी।
तद्बुद्धिस्तत् आत्मनः तत्निष्ठा तत्परायणा गच्छन्त्य पुनरावृत्तिं ज्ञान निर्धूत कल्मष। हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण। अनुवाद दोहराइए जब मनुष्य की बुद्धि
जब मनुष्य की बुद्धि
मन श्रद्धा तथा
मन श्रद्धा तथा
चरण
शरण
सब कुछ भगवान में
सब कुछ भगवान में
स्थिर हो जाते हैं
स्थिर हो जाते हैं
स्थिर हो जाते हैं।
तभी वह पूर्ण ज्ञान द्वारा
तभी वह पूर्ण ज्ञान द्वारा
ज्ञान द्वारा
समस्त कल्मष से शुद्ध होता है।
समस्त कल्मष से शुद्ध है
कल्मष से शुद्ध होता है।
और मुक्ति के पथ पर
और मुक्ति के पथ पर
मुक्ति के पथ पर
अग्रसर होता है।
अग्रसर होता है।
अग्रसर होता है।
तात्पर्य अर्चनीय वंदनीय प्रातः स्मरणीय जगदुष्ल प्रभुपाद महाराज की जय, श्री गुरु महाराज की जय।
जय जय।
तात्पर्य पढ़िए आप में से कोई भक्त।
सुनीता माता जी पढ़िए हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण
परम प्रभुपाद जी की जय। प्रभुपाद जी द्वारा तात्पर्य, परम दिव्य सत्य भगवान श्री कृष्ण ही है। सारी गीता इसी इसी घोषणा पर केंद्रित है कि कृष्ण श्री भगवान है। यही समस्त वेदों का भी अभिमत है। पर तत्व का अर्थ परम सत्य है, जो भगवान को ब्रह्म ब्रह्म, परमात्मा तथा भगवान के रूप में जानने वालों द्वारा समझा जाता है। भगवान ही इस पर तत्व की परिकाष्ठा है, उससे बढ़कर कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं है। भगवान कहते हैं, मतः पर तरम न्यायत किंचित किंचिदस्ति धनंजय। कृष्ण निराकार ब्रह्म का भी अनुमोदन करते हैं। ब्रह्म ब्राह्मणों ब्राह्मणों ही ब्राह्मणों ही प्रति प्रतिष्ठा हम। अतः सभी प्रकार से कृष्ण परम सत्य यानी परतत्व है, जिनके मन, बुद्धि, श्रद्धा तथा शरण कृष्ण में है, अर्थात जो पूर्णतया कृष्ण भावना भावित है, उनके सारे कलमश धुल जाते हैं और उन्हें ब्रह्म समाधि प्रत्येक वस्तु का पूर्ण ज्ञान रहता है। कृष्ण भावना भावित व्यक्ति ये भली भांति समझ सकता है कि कृष्ण में द्वैत है, एक साथ एकता तथा भिन्नता, और ऐसे दिव्य ज्ञान से युक्त होकर वह मुक्ति पद पथ पर सुस्थिर प्रगति कर सकता है। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण। तो ये श्रीमद् भगवत गीता का पाँचवें अध्याय का सतारवां श्लोक है। भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर अर्जुन को समझाते हुए कहते हैं कि जब मनुष्य की बुद्धि, मन, श्रद्धा तथा शरण सब कुछ भगवान में स्थिर हो जाते हैं, तभी वह पूर्ण ज्ञान द्वारा समस्त कलमश से शुद्ध होता है और मुक्ति के पथ पर अग्रसर होता है। तो यहाँ पर जो शिक्षा दे रहे हैं भगवान कृष्ण, ये मनन करने वाली है, इसको समझने वाला है कि कहीं ना कहीं हमारी कि हमने जो भगवान की शरणागति है वो ठीक से ली नहीं है शरण। क्योंकि अभी जैसे उदाहरण के लिए आश्रम में एक वृद्ध व्यक्ति हैं, अभी चंद दिन पहले उनकी सेवा में एक किसी सिक्योरिटी एजेंसी की ओर से कह लीजिए या किसी ऐसे एजेंसी की ओर से एक कोई सर्वेंट रखा गया। अब वो सर्वेंट को रखने के लिए जो साथ में आया मैनेजर मुस्लिम था, लेकिन जो सेवा में है वो सर्वेंट वो हिंदू परिवार का है। तो जब बात हो रही थी तो वो जो मैनेजर है वो ये बात कह रहा था कि हमने इस तरह से इन्हें ट्रेनिंग दे रखी है या इन्हें बता रखा है कि जब आप कहीं सेवा में रहते हैं किसी व्यक्ति की, वृद्ध व्यक्ति की, या जहां भी रखा जाता है, अगर वो कहता है दिन को कि रात है तो, तो ये कहेंगे हाँ रात ही है। वो ये नहीं प्रश्न करेंगे कि नहीं अभी तो दिन है, आप गलत कह रहे हैं, ये नहीं बोलेंगे। देखिए कितनी हैरानी की बात कि कितना पक्का किया उनको चंद हजार रुपए के लिए, कुछ हजार रुपए महीने की सैलरी पर इस तरह से उन्हें ट्रेन कर रखा है कि तुमने क्रॉस क्वेश्चन नहीं, कुछ प्रश्न नहीं करना है तुम। अगर उन्होंने दिन को रात कह दिया तो तुम कहोगे हाँ सर रात ही है अभी। और ठीक ऐसे ही वो, मैं एक दिन दो बजे उठा भी दो तीन दिन पहले जप करने के लिए जब बाहर गया तो उनकी खिड़की से जब मैंने अंदर देखा लाइट जल रही है और वो वृद्ध व्यक्ति जो हैं होंगे अस्सी बयासी साल के लगभग, तो वृद्ध व्यक्ति बैठे हैं, शायद ब्रश कर रहे हैं चेयर पे बैठ के, और वो व्यक्ति ऐसे खड़ा है बिल्कुल जैसे उनके साथ में बिल्कुल बड़ा अलर्ट है एकदम, दो बजे रात में दो सवा दो बजे के आसपास। मतलब ये जरा सा भी उसके अंदर नहीं है कि मेरे को जरा सी नींद और थोड़ी सी अभी लेनी है, कहाँ मैं फंस गया या कोई मतलब ही नहीं। तो मतलब कहने का अर्थ है कि एक संसारिक उससे भी देखें तो सर्वेंट जो है, जो लोग कई बार लोग घर में रखते हैं तो कितने अलर्ट होते हैं इस बात को लेके, अपने कार्यों में, अपने मालिक की आज्ञा पालन करने में। लेकिन जहां पर जब भगवान की शरणागति की बात आती है, भगवान की शरणागति ली जाए, तो विचार कीजिए क्या उस तरह का हमारा सरेंडर है? अपने आप से प्रश्न करके देखिए कभी बैठकर, क्या हमारा वैसा समर्पण एक सामान्य सर्वेंट जैसा भी क्या समर्पण है? सर्वेंट भी कितना अलर्ट है भगवान के प्रति, अब सॉरी अपने मालिक के प्रति कितना अलर्ट है।
तो यहाँ पर भगवान अर्जुन को और अर्जुन के माध्यम से हम सबको सिखा रहे हैं जीवों को कि मनुष्य की बुद्धि, मन, श्रद्धा तथा शरण सब कुछ भगवान में स्थिर हो जाते हैं। फिर थोड़ी भी अस्थिरता नहीं है उसकी बुद्धि में है कि हाँ अच्छा ये निर्णय कर, अच्छा नहीं ये रहने दे, भी अश्रद्धा नहीं है फिर मन के अंदर, थोड़ी भी बुद्धि में विचलितता नहीं है। मन है तो पूरी तरह से मन जो है केंद्रित है भगवान के प्रति। श्रद्धा और शरण, शरणागति ऐसे जैसे कई बार पहले भी गुरु महाराज ने जो बताया कि शरणागति कैसी होनी चाहिए, जैसे एक बच्चा, एक साल का बच्चा अपनी माता के शरणागत होता है, छह महीने का बच्चा। तो इस तरह का यहाँ पर भगवान कृष्ण अर्जुन को और अर्जुन के माध्यम से हमें बता रहे हैं कि जिसकी जब मनुष्य की बुद्धि ऐसी हो जाए स्थिर, मन स्थिर हो जाए। अभी क्या है, मन स्थिर नहीं है, इसलिए मन में और इच्छाएं भी उठती रहती हैं। जैसे एक माता ने हमने कहा, जब हमने पूछा दिनचर्या क्या है, तो उसने बताई दिनचर्या, कहते शाम को जय मैं, मैं कुकिंग कर रही होती हूँ, भोजन बना रही होती हूँ पति के लिए, बच्चों के लिए, परिवार के लिए। तो जब सीरियल आता है ना, सास भी कभी बहू थी, तो मैं सारे काम बंद करके केवल सीरियल देखने बैठ जाती हूँ। तो इसका मतलब मन जो है पूरी तरह से कृष्ण में नहीं है हमारा। और फिर वो कहती है कि मेरा मन बहुत अशांत रहता है, आप कुछ मेरे को बताइए, मार्गदर्शन दीजिए। तो मन अशांत क्यों है? क्योंकि मन भगवान में स्थिर नहीं है। अगर मन भगवान में स्थिर होगा तो परिणाम में और कोई फिर इच्छा नहीं होगी, उसके अलावा मन करेगा, कोई भी विचार नहीं मन में होगा। फिर अगर मन में कृष्ण के अलावा भी और विचार आते हैं, गुरु महाराज के, प्रभुपाद जी के अलावा भी कुछ और विचार आते हैं, गौरांग महाप्रभु, नित्यानंद प्रभु के अलावा भी और विचार आते हैं, राधा रानी और भगवान कृष्ण के अलावा भी और कुछ विचार आते हैं, इसका मतलब अभी भगवान में मन स्थिर नहीं हुआ। इस तरह से भी हम अपने मन की परीक्षा कर सकते हैं। कई बार कहते हैं ना कई साधक कि पता कैसे चले कि हमारी आध्यात्मिक उन्नति हो रही है कि नहीं हो रही, इस आज के श्लोक से भी परीक्षा कर सकते हैं। फिर बुद्धि जो है, जिसका काम है निर्णय लेना, क्या करें और क्या नहीं करें।
तो यहाँ भी विचार कर सकते हैं, क्या हमारे निर्णय भगवत गीता में बताई भगवान कृष्ण की शिक्षाओं के अनुसार हैं? अगर हमने भगवत गीता अभी पूरी नहीं पढ़ी, पूरी नहीं समझी, तो क्या प्रमाणिक गुरु की उसके अनुसार है, आज्ञा के अनुसार? और प्रमाणिक गुरु का मतलब जो पहले भी बताया, जो शास्त्र के बिल्कुल अनुसार होना चाहिए। प्रमाणिक गुरु का आचरण, प्रमाणिक गुरु की शिक्षाएं पूरी तरह से फिर प्रमाणिक ग्रंथ भगवत गीता और श्रीमद् भागवत पर आधारित होनी चाहिए। फिर ये नहीं है कि हाँ शास्त्र कुछ कह रहा है और प्रमाणिक गुरु के नाम से या दूसरे गुरु के नाम से कुछ और ही आचरण कर रहे हैं। जो समाज के अंदर आप देख सकते हैं ऐसी कितनी घटनाएं हैं। तो परिणाम अगर वैसा नहीं है तो फिर वो गुरु कहलाने के योग्य नहीं है। प्रभुपाद कहते हैं, वो गुरु नहीं है, वो गोरु है, गौरु, वो गुरु नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर आज के श्लोक से हमें अपने अपने मन की, बुद्धि की, श्रद्धा की, कि हमारी श्रद्धा क्या एक जगह दृढ़ है या श्रद्धा भी अभी क्या है, स्थिर नहीं है। जैसे कहते हैं ना गुरु महाराज एक शब्दों में, गंगा गए तो गंगादास, जमुना गए तो जमुना दास, मतलब जो सामने तो उसके पीछे ही चल पड़ेंगे। चैतन्य महाप्रभु के समय में भी चैतन्य चरितामृत में वर्णन है, चैतन्य महाप्रभु के एक अनुयायी, पता नहीं छोटा कृष्णदास नाम था या कुछ नाम था उनका, तो वो भी भटक गए थे और कुछ ऐसे मायावादियों के पीछे चल पड़े थे। तो महाप्रभु उसको चोटी से पकड़ के घसीटते हुए, खींचते हुए लाए थे उसको, उनसे निकालकर, उनके चंगुल से निकालकर। तो श्रद्धा हमारी एक स्थिर होनी चाहिए गुरु गौरांग राधा कृष्ण के प्रति, प्रभुपाद जी के चरण कमलों में, गौरांग राधा रानी और भगवान कृष्ण के चरण कमलों में दृढ़ होनी चाहिए फिर श्रद्धा। तब संभव है कि हमें कोई परिणाम, रिजल्ट जो है फिर हमें समझ आ सकेंगे। अभी क्या है, जब तक हमारा मन स्थिर नहीं है, हम कभी किसी के पीछे चलते हैं, कभी किसी की शिक्षाओं के, और कंफ्यूज हो जाते हैं। फिर कभी किसी का प्रवचन सुनते हैं भजनानंदी का, कभी सुनते हैं गोष्ठानंदी का, आप समझ नहीं आता कि भजनानंदी बने या गोष्ठानंदी, लेकिन प्रभुपाद जी इस बारे में बता रहे हैं कि सामान्यता जो साधकों की स्थिति है, अगर भगवान ने हमें किसी अरेंजमेंट से, किसी स्थान से जोड़ा है तो कहीं ना कहीं पीछे भगवान कृष्ण का हाथ ज़रूर है उनका। कि कहते हैं ना, ईश्वर परम कृष्णा, परम ईश्वर जो कृष्ण है, सर्व कारण कारणम। अगर सबके कारण है तो निश्चित रूप से वो मेरे हृदय में भी चैत्य गुरु के रूप में मुझे गाइड कर रहे हैं। तो ऐसे में मेरे को, मुझे अपनी श्रद्धा को पक्का रखना होगा दृढ़। अगर थोड़ा सा भी मेरी श्रद्धा विचलित होता हूँ मैं लक्ष्य से, या श्रद्धा मेरी विचलित होती है, तो परिणाम में हम कृपा नहीं ले पाएँगे फिर। प्रभुपाद जी की, गौरांग महाप्रभु की, राधा रानी की, भगवान कृष्ण की, हनुमान जी की श्रद्धा को कोई डिगा नहीं पाता था फिर। और इसलिए गीता में एक श्लोक भी है जिसमें भगवान कृष्ण कहते हैं, श्रद्धावानम लभते ज्ञानम। जो श्रद्धावान है वही ज्ञान को प्राप्त कर पाता है। इस भगवत ज्ञान को, इस दिव्य ज्ञान को, इस आध्यात्मिक ज्ञान को वही प्राप्त कर पाता है जो श्रद्धावान है। और शास्त्र भी ये कहता है, आदो श्रद्धा, सबसे पहले जो है श्रद्धा, ततो साधु संग, तब फिर साधु संग हम करने कर सकेंगे, पहले श्रद्धा होगी। और फिर श्रद्धा के साथ में फिर क्या है, शरण लेना। लिए जैसे कहते हैं ना, हमारे संस्था में भी है, हमारे इस हरे कृष्ण आंदोलन में शेल्टर लेना, प्रमाणिक गुरु की शरणागति ले लेना, फिर उनकी मार्गदर्शन में फिर साधन करना। पहले कर रहे थे स्वतंत्र साधना, फिर हमने जब शरणागति ले ली तो फिर प्रमाणिक गुरु के मार्गदर्शन में करने लगे। तो सब कुछ भगवान में जब ये मनुष्य की बुद्धि, मन, श्रद्धा तथा शरण सब कुछ भगवान में स्थिर हो जाते हैं, तभी वह पूर्ण ज्ञान द्वारा समस्त कलमश से शुद्ध होता है। तो तभी पूर्ण ज्ञान उसको हो पाएगा। पूर्ण ज्ञान मतलब शरीर, आत्मा और परमात्मा से संबंधित ज्ञान।
प्रकृति, पुरुष और चेतना से संबंधित ज्ञान, इसका यहाँ गीता में भी आगे वर्णन है अध्याय में। और पूर्ण ज्ञान द्वारा तभी समस्त कलमश से वो सभी जो मन में मैल है, भटकाव है, बुरे विचार हैं, या कोई भी मन में 24 घंटे में कोई भी ऐसा विचार मन में अगर आता है, उस कलमश से तब शुद्ध हो सके। तो इसलिए इस बात पर आज के इस श्लोक में जो बताई गई भगवान कृष्ण की शिक्षा है, इसको हमें अच्छे से हमें अपने मन और बुद्धि में बैठाना पड़ेगा। कि इन बातों को मुख्य रूप से अपनी बुद्धि के सभी निर्णय, मन के सभी विचार, इच्छा और अनुभव जो हैं, श्रद्धा हमारी और शरण, शरणागति, सब कुछ फिर भगवान में स्थिर होना चाहिए। ये नहीं है कि हाँ कहने को तो मैंने भगवान, मैंने दीक्षा ले रखी है, लेकिन मन में शरणागति क्या है नहीं, पति या पत्नी पैसा कमा के लाएगी ना तो उससे ही चल सकता है मेरा जीवन तो। लेकिन शरणागति फिर भी पैसे पर है किसी, या फिर संसारिक किसी रिश्ते पे है, संबंध पे, या बैंक बैलेंस पे है किसी भी। ठीक है, जैसी जैसी परिस्थितियों में हम सब रह रहे हैं अपने अपने कर्मों के फलों के अनुसार, लेकिन उन सब में रहते हुए भी मन में भावना तो यही होनी चाहिए कि कृष्ण केशव कृष्ण केशव कृष्ण केशव पाहि माम, मेरा पालन करने वाले तो केवल कृष्ण ही हैं। कृष्ण केशव कृष्ण केशव कृष्ण केशव रक्ष माम, हर परिस्थिति में मेरी रक्षा तो कृष्ण ही केवल कर पाएंगे। और जिसका उदाहरण भी है महाभारत के अंदर द्रौपदी महारानी का, जिस समय में सभा के बीच में दुशासन, दुर्योधन, कर्ण ये सब दुर्व्यवहार कर रहे थे, उस समय में द्रौपदी महारानी की रक्षा भगवान कृष्ण के अलावा और कर, कोई कर नहीं पाया, यहाँ तक पति भी नहीं कर पाए हैं। कैसे पति? धर्मराज स्वयं युधिष्ठिर जी, भीम जी, भीम जी जैसा महाबली, अर्जुन जी जैसा विश्व का सबसे बड़ा धनुर्धर, महान धनुर्धर, नकुल सहदेव, लेकिन यहाँ पर ये शिक्षा है कि वास्तव में हमें शरण किसकी लेनी चाहिए, और फिर यही शिक्षा किसको दी गई? द्रौपदी महारानी ने अपने आगे यही शिक्षा फिर दी उत्तरा को भी। कभी भी जीवन में कष्ट आए किसी और की शरण मत लेना, एकमात्र केवल कृष्ण को पुकारना और किसी को नहीं। और उत्तरा माता ने यही किया। जिस समय ब्रह्मास्त्र उनके गर्भ को जलाने लगा, उन्होंने और किसी को नहीं पुकारा, एकमात्र सीधे भगवान कृष्ण को पुकारने लगे। त्राहि माम रक्ष माम, हे कृष्ण मेरे गर्भ की इसकी रक्षा कीजिए, बालक की, जो गर्भ में बालक है, इस शिशु की रक्षा कीजिए। और जैसे ही पुकारा, भले ही भगवान कृष्ण किसी और जगह हैं, उस जगह, लेकिन उसी समय भगवान ने क्या किया रक्षा के लिए उस बालक की। एक रूप में तो अर्जुन के साथ है, वहां पर अश्वत्थामा को दंडित कर रहे हैं, लेकिन वहीं पर ही एक रूप लेकर गर्भ में प्रवेश करके रक्षा, सुदर्शन चक्र धारण किए, उसके गर्भ की रक्षा करने लगे। गर्भ में परीक्षित महाराज जब देखा कि इतना तेजोमय प्रकाश ये आखिर कहां से आ गया, समझ नहीं पा रहा वो गर्भ में शिशु, इतना तेज, इतना प्रकाश, ऐसा दिव्य आभा। तो वास्तव में यहां से ये, ये बात समझनी है कि पूर्ण ज्ञान द्वारा समस्त कल्मष से शुद्ध होता है। जब तक हमारा ज्ञान पूर्ण नहीं है तब तक मन का ये बुरे विचार, कल्मष, आसक्ति, काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, दंभ, कपट, ये सब खत्म नहीं होने वाला। ठीक है, लगेगा थोड़ी देर के लिए, हाँ अब तो हम जप कर रहे हैं, अब मन शुद्ध हो रहा है, लेकिन फिर बीच-बीच में विचार क्यों आ रहे हैं दूषित? इसका मतलब ही है कि पूरी तरह से कल्मष से हम शुद्ध नहीं हुए। और शुद्ध नहीं हुए तो अब कैसे शुद्ध हों? जो यहाँ पर बताया जा रहा है कि बुद्धि, मन, श्रद्धा तथा शरण सब कुछ पूरी तरह से भगवान में लगाना होगा चौबीसों घंटे। इस पर पक्के होना होगा, फिर कोई और बात मन की नहीं सुननी है, क्योंकि मैला है ना मन, तो मन बार बार कई और तरीके से शरणागति लेना चाहेगा।
कभी पैसे की, कभी किसी व्यक्ति की, कि नहीं मेरी तो आवश्यकताओं की पूर्ति ये व्यक्ति ही कर सकते हैं, मेरी आवश्यकता की पूर्ति तो शिष्य ही कर सकते हैं, मेरी आवश्यकता अनेक तरह के मन में जैसे जैसे जो जिन परिस्थितियों में है किसी ना किसी को बना लेता है। कोई सोचता नहीं मेरी संतान, मेरा पुत्र ही मेरी, मेरा पालन आगे भविष्य में मेरे को मदद करेगा बुढ़ापे में। तो यहाँ पर वर्णन है शरणागति तो केवल भगवान में ही होनी चाहिए और मुक्ति के पथ पर अग्रसर हो, तब मुक्ति के पथ पर अग्रसर हो सकेंगे हम। अन्यथा ठीक है हम साधना कर रहे हैं, लेकिन फिर दोबारा दोबारा जन्म लेके उसको पूरा करने के लिए बार बार जन्म लेने पड़ेंगे। क्यों जन्म लेने पड़ेंगे? एक जन्म में रास्ता क्यों नहीं तय तय हो पाएगा? इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि बुद्धि, मन, श्रद्धा तथा शरण पूरी तरह से भगवान में स्थिर करने की मेहनत नहीं की, इसका अभ्यास ठीक से नहीं किया, बीच बीच में थोड़ी ढील भी देते रहे। जो भी मन के अनुकूल लगा मुझे, इंद्रियों के, मन के, बुद्धि के, अपने उस तरह के निर्णय प्रभावित होते रहे मेरे। और परिणाम क्या हुआ? मनुष्य जीवन एक दिन ये सारा समय खत्म हो गया जीवन का। और परिणाम भगवान में स्थिर ना होने के कारण बुद्धि, मन, श्रद्धा, शरण दोबारा से फिर दोबारा वो कलमश अंदर बना रहा, मैल बना रहा। वो सब काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष ने पीछा नहीं छोड़ा बिल्कुल, क्योंकि हृदय शुद्ध नहीं हो पाया, फिर पूर्ण ज्ञान नहीं हो सका। ठीक है, इतना हमें पता चल गया, सुन लिया और पढ़ लिया ये, हाँ कृष्ण ही भगवान है, सभी के कारण कृष्ण है, लेकिन फिर भी मेरी शादी तो हुई है ना फलाने पति के साथ, पत्नी के साथ, और परिवार है मेरा, बच्चे हैं, आखिर जिम्मेदारी तो बनती है। और घूम के फिर वहीं पर ही मन आके अटक जाता है फिर वापस। कारण पूरी तरह से मन भगवान में स्थिर ना होने से वो सोच, वो विचारधारा निकल ही नहीं पाती जीव की, और आखिरी दम तक वही सब चिंतन होने के कारण से फिर फेंक दिया जाता है, चाहे फिर वो ब्रजमंडल में ही क्यों ना रहता हो, ब्रजधाम में, चाहे फिर वो आश्रम मंदिर में ही क्यों ना रहता हो, लेकिन उसके बाद भी उसका, उसकी मुक्ति नहीं हो पाती, मुक्ति के पथ पर अग्रसर नहीं हो पाता वो उस आसक्ति के कारण। एक ब्राह्मण एक मंदिर में सेवा कर रहे हैं पुजारी के, उनके बेटे ने गीता भागवत का अध्ययन करके शास्त्री की, बीस इक्कीस साल का बच्चा था, अब शास्त्री कर ली उसने इतना सब, और भागवत कथाएँ भी करता था। एक दिन आ रहा था ट्रेन से, तो जहाँ पे उसने उतरना था वहाँ पे ट्रेन चांस की बात है रुकी नहीं, गलत ट्रेन पकड़ ली, वो रुकी नहीं तो रुकी नहीं, थोड़ा सा अगले स्टेशन पे रुक जाती, वहाँ उतर के फिर वापस हो जाता। उसने अपने फोन किया पिता को, पिता ने हमें बताया, उनके वो जो ब्राह्मण है पुजारी हैं मंदिर में, उन्होंने बताया कि उसने फोन किया कि ट्रेन रुकी नहीं, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, तो अभी ना आगे जब रुकेगी अगले स्टेशन में उतर जाना। अब रात के आठ साढ़े आठ को कुछ ऐसा समय बज रहा हो, अब ट्रेन थोड़ी धीरे हुई होगी, उसने सोचा मैं उतर जाऊँगा, अब अंधेरा है नीचे तो पत्थर बिछे होते हैं या पूरा, अब विजिबिलिटी पूरी नहीं था नीचे साफ दिखाई दे। अब वो उतरने लगा और परिणाम में पैर स्लिप कर गया और स्लिप करा, और जैसे ही वो गिरा, गिरते ही उसके सिर की किसी नस में वो कहीं जमीन से टकराए और उसी समय ही ऑन the spot death हो गई उस बच्चे की, इक्कीस साल के। अब उनकी डेथ हो गई तो उसके पिता बता रहे थे, हमें फोटो भी दिखा रहे थे, देखिए बैनर्स भागवत कथाएँ करने के शास्त्री की हुई। तो हम अफसोस व्यक्त करने के लिए गए उनके पास में, तो उन्हें अपनी पत्नी को बुलाया। जब बात हुई तो पत्नी की आँखों में आँसू भरे हुए थे बेटे के उसमें, क्योंकि स्वाभाविक बात है कि मन की आसक्ति इतना आसान नहीं है ना खत्म हो जाए पूरी तरह से। ये भगवान में स्थिर हो जाना मन का, ये तो विरले ही है। जैसे मीरा जी का वर्णन है जीवन का कि उनका पूरी तरह से मन जब भगवान में स्थिर था तो पति का देहांत हुआ, पहले माता का देहांत के जब पता चला तो माता ने बहुत मदद की थी उन्हें, तो एक भी आँसू नहीं आया। तो महल के अन्य जो थे उन्होंने उलाहना भी दिया कुछ ऐसा कि देखो जी माँ की मृत्यु और ये फिर भी गा रही है, <laughs> भगवान के आगे फिर भी ये भजन गाने में लगी और नाचने में लगी, फिर भी इसको कोई वो नहीं। लेकिन मीरा जी कहती है अब जिसने जाना था वो तो चले गए ना, मेरे ना वो करने से क्या वो वापस आ जाएँगे क्या? पति का देहांत हुआ तो एक दो आँसू बहे केवल मीरा जी के, वो भी एक दो आँसू इसलिए नहीं कि पति का देहांत हो गया, इसलिए कि वो मेरे सखा थे, उनको सखा के भाव से मानती थी, और वो भी उनको कभी उनको कभी जबरदस्ती नहीं की, कुछ भी ऐसा स्पर्श तक नहीं किया।
तो मीरा जी का ये स्त्री चोले में होते हुए भी इस तरह से पूरी तरह आसक्ति खत्म हो जाना, यही वाले श्लोक पे जो वर्णन है, पाँचवें अध्याय के सतारवां श्लोक भगवत गीता का, कि बुद्धि, मन, श्रद्धा और शरण सब कुछ भगवान में स्थिर हो गए थे मीरा जी के। ऐसे ही प्रभुपाद जी के जब सब कुछ भगवान में स्थिर हो गए तो परिणाम में कहीं उसके अलावा उनको थोड़ा भी भटकना नहीं। इसलिए अपनी वसीयत में क्या लिखा? आके उसमें लिखा कि अगर पत्नी बच्चे जो परिवार के लोग हैं अगर भक्त नहीं बनते, उनको इस संस्था का एक रुपया भी नहीं दिया जाए। ये बात लिखी। ये बताती है कि पूरी तरह से मन भगवान में स्थित है, थोड़ी भी आसक्ति नहीं। लेकिन हमें कितना कुछ मन में चिंतन है, आप विचार करके देखिए। परिवार के प्रति, कुटुंब के प्रति, बच्चों के प्रति, घर के प्रति, बैंक बैलेंस के प्रति, अपने खाने सोने के कपड़ों के प्रति और कितना कुछ और। तो विचार कीजिए ये कैसी हमारी मन की स्थिरता है, क्या इसे स्थिरता कहेंगे? और फिर हम चाहते हैं कितना समय होने पर भी अनुभव नहीं हुआ कुछ। एक आत्मा हमें कहती है अनुभव नहीं हो रहा कुछ, अनुभव नहीं, अनुभव हो कैसे? जब तक मेरी बुद्धि, मेरा मन, श्रद्धा और शरण पूरी तरह से भगवान में स्थिर नहीं है, अनुभव कैसे हो? क्योंकि भगवान कृष्ण की भक्ति में कुछ भी बनावटी पर नहीं चलता। हाँ ठीक है, देवी देवताओं की भक्ति में कई बार कई कहते हैं हमें तो देवी का प्रवेश हो जाता है, हमें तो ये सब, लेकिन कृष्ण भक्ति में ऐसा कहीं नहीं है शास्त्र में वर्णन कि भगवान कृष्ण का प्रवेश हो जाता है और वो ऐसे झूमने लगता है या इस तरह का। कृष्ण भक्ति में कोई थोड़ा सा भी भटकाव या कुछ भी वो नहीं है। तो इसमें बिल्कुल स्पष्ट, अगर ठीक से कोई गंभीरता पूर्वक भक्ति करेगा, बुद्धि, मन, श्रद्धा और शरण पूरी तरह से भगवान कृष्ण में, एकमात्र भगवान कृष्ण में होंगे तो तो रिजल्ट आएगा, नहीं तो समय लगेगा। अब कोई कहे जी अगर इतना ही है तो छोड़ो, फिर क्या करना कृष्ण भक्ति करके, किसी और देवी देवता को मना लेते हैं। लेकिन और कोई देवी देवता हमें मुक्ति नहीं दिला सकेगा, और कोई देवी देवता हमें भगवान की नित्य लीला में प्रवेश नहीं दिला सकेगा, जन्म मृत्यु के चक्र से नहीं छुड़ा सकेगा और कोई देवी देवता, ये ध्यान रखें। हाँ, हमें कुछ भौतिक लाभ जरूर दे सकेगा कोई देवी देवता। तो इसलिए गुरु महाराज कहते हैं कृष्ण शरण बिन नाथ सुखों का कभी सवेरा ना होगा। कृष्ण शरण में जब तक भगवान कृष्ण की शरण नहीं ली, तब तक सुखों का सवेरा नहीं होने वाला। और सुख का मतलब ये नहीं कि हाँ भौतिक सुख सुविधाएँ, मेरे पास तो मेरे घर में एसी लग गया, महँगी से महँगी कार आ गई, फॉर्चुनर, अब तो अब मैं सुखी हो गया। ना, उस, उससे सुखी नहीं कहा गया। सुखी का मतलब है कि वो आध्यात्मिक रूप से उसके मन जो है पूरी तरह से भगवान में लग गया। अब उसे कोई शरीर का चिंतन ही नहीं होता तो कष्ट कलेश क्या, मान अपमान क्या फिर इस शरीर का। चंद दिन में तो इसने चिता पे जाके जल जाना है, तो इसके मान सम्मान मिला तो भी क्या और अपमान हो गया तो भी क्या इस शरीर का। तो इस बात को समझना होगा गंभीरता से। यहाँ पर जो वर्णन है, प्रभुपाद जी तात्पर्य में कहते हैं, परम दिव्य सत्य भगवान श्री कृष्ण ही हैं। यहाँ ये नहीं का कोई और देवी देवता, तैंतीस करोड़ देवी देवताओं में से किसी और का नाम नहीं कहा। यहाँ तक कि शिव जी और ब्रह्मा जी का भी नहीं कहा कि परम दिव्य सत्य तो सत्य तो भगवान ब्रह्मा जी या भगवान शिव जी हैं, भगवान कृष्ण कहा। सारी गीता इसी घोषणा पर केंद्रित है, पूरी गीता। अब विचार कीजिए, जो कृष्ण को अगर भगवान ही जो नहीं मानते और भगवत गीता उनके ट्रांसलेशन उनके बिक रहे हैं आश्रम में, मतलब उन्हें छपवा के और बांट रहे हैं लोग, दुनिया चल रही, तो कहाँ पहुँचेंगे वो सब लोग जो कृष्ण को भगवान स्वीकार नहीं करते और गीता का नाम वो अगर रखा है। जैसे हमने कुछ नाम पहले बोला, बताए भी थे, ऐसे ऐसे ब्रह्म कुमारी है, चिन्मय आनंदी है और कई सारे हैं ऐसे। एक था कुंभ के मेले के अंदर अड़गड़ानंद नाम था उसका, उसने भी गीता छपवा के पैसे पेमेंट पे, मंथली पेमेंट पे लगा रखे थे कुछ लोग। अब वो यही करते थे, गुणगान करते रहते थे बस कि ये गीता पढ़ी पढ़े, वो हमें भी एक पकड़ा के चले गए कुंभ के मेले के अंदर। लेकिन कोई परंपरा नहीं, गुरु परंपरा और मन गणित व्याख्याएँ उसके अंदर, मन के आधार पे जितनी उनको पल्ले पड़ी या सब अपनी एक तर्कपूर्ण व्याख्या लिख दी, पता नहीं दो हजार या ढाई हजार व्याख्याएँ हैं मार्केट में अवेलेबल, लेकिन एक भी उनमें से प्रमाणित नहीं है शायद, लगभग सारी ऐसी है। लेकिन ये जो भगवत गीता है, इसमें यही विषय कि भगवान कृष्ण से, ब्रह्मा जी से, नारद जी से, भगवान वेद व्यास जी, मध्वाचार्य जी से होते हुए चैतन्य महाप्रभु से प्रभुपाद जी तक ये बत्तीस गुरुओं की परंपरा बिल्कुल पहले अध्याय की शुरुआत में ही वर्णन है कि इस गुरु परंपरा से ही आ रहा है दिव्य ज्ञान परंपरा से प्रमाणिक रूप में। तो प्रभुपाद जी कहते हैं सभी वेदों का भी यही अभिमत है।
कि श्री कृष्ण जो है, कृष्ण श्री भगवान है। और सारी गीता भी इसी घोषणा पर केंद्रित है। पर तत्व का अर्थ परम सत्य है। जो कई जगह शब्द आता है पर तत्व पर तत्व पर तत्व क्या? अर्थ है परम सत्य। और परम सत्य कौन है? भगवान श्री कृष्ण, जिनका दिव्य शरीर है, परम सत्य है, कभी नष्ट नहीं होता शरीर उनका। जो भगवान को ब्रह्मा, परमात्मा, ब्रह्म परमात्मा तथा भगवान के रूप में जानने वालों द्वारा समझा जाता है। पर तत्व जो है या परम सत्य को समझने के तीन यहाँ पर बताए गए हैं। अलग अलग कह सकते हैं, अवस्थाएँ हैं। कुछ ब्रह्म रूप में ईश्वर को जानना चाहते हैं कि वो सर्वव्यापक है सृष्टि के अंदर, ब्रह्म रूप में कण कण में है। फिर परमात्मा रूप में कि वो सबके जीवों के हृदय में है परमात्मा रूप में, जैसा भगवान विष्णु का चतुर्भुज रूप है ऐसा। और भगवान रूप में भगवान श्री कृष्ण अपने परम धाम में, गोलोक धाम में रहते हैं। और अपने वचन को पूरा करने के लिए कि जब जब धर्म की हानि होगी, अधर्म पड़ेगा तो मैं धर्म को पुनर्स्थापित करने के लिए धरती पर फिर अवतार लूँगा, उसके लिए आते हैं अपने वचन को पूरा करने के लिए। और इन तीनों में भी ब्रह्म, परमात्मा तथा भगवान भगवान वास्तव में जो पूर्ण रूप से स्वयं भगवान कृष्ण के लिए संबोधन है तो भगवान ही इस पर तत्व की पराकाष्ठा है। उस पर तत्व को जानने की सबसे ऊपरी स्थिति जो पराकाष्ठा है, वो भगवान स्वयं है श्री कृष्ण। उनसे ऊपर कोई नहीं है भगवान कृष्ण से। उनसे बढ़कर कुछ नहीं है। भगवान कहते हैं, मत्तः परतरम नान्यात किंचिदस्ति धनंजय। कृष्ण निराकार ब्रह्म का भी अनुमोदन करते हैं। और ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा हम अतः सभी प्रकार से कृष्ण परम सत्य अथवा पर तत्व हैं। जिनके मन, बुद्धि, श्रद्धा तथा शरण कृष्ण में है अर्थात जो पूर्णतया कृष्ण भावना भावित हैं, उनके सारे कलमश धुल जाते हैं और उन्हें ब्रह्म संबंधी प्रत्येक वस्तु का पूर्ण ज्ञान रहता है। तो ये यहाँ पर प्रभुपाद जी बता रहे हैं किनके लिए? जिनके मन, बुद्धि, श्रद्धा तथा शरण कृष्ण में है, अर्थात जो पूर्णतया कृष्ण भावना भावित है, अपने सभी कार्य चौबीसों घंटे के मन, वाणी, कर्म के कृष्ण भावना भावित जब हो गए पूरी तरह से, उनके सारे कलमश धुल जाते हैं, फिर चाहे जितने जघन्य से जघन्य पाप क्यों नहीं हो गए। एक किसी के बारे में भी बात हो रही थी तो उन्होंने बहुत अच्छे कुछ गाए हैं श्रीमद् भागवत के दशम स्कंद पर। तो जो जिनसे बात हो रही थी वो बता रहे थे कि इनके पति जो हैं वो बहुत ड्रिंक करते थे और तो मैंने कहा उसमें क्या हो गया, जगाई मधाई भी तो थे। अगर बाद में उसका जीवन परिवर्तन हो गया, प्रमाणिक गुरु के चरणों में दीक्षित हो गए और बड़े गंभीरता पूर्वक उन्हें शरण ले ली, जो उनके बोलने पर भी उनके भावों से पता चलता है उस आत्मा के, तो परिणाम में आप फिर ये नहीं कह सकते कि उनके बारे में कोई संशय करें बिना प्रमाण के आधार पे। मैंने कहा कभी आपने चरित्र के बारे में उनके प्रमाण कोई ऐसा सुना हो? कहते नहीं वो तो कभी नहीं सुना। तो मैंने कहा फिर तो भले उनका पूर्व में पति जो है मदिरा पान करता हो और इसके घर में भी कहते, उन्होंने कहा हम गए हैं उनके घर के अंदर। मैंने कहा लेकिन जब उन्होंने उस जीवन को छोड़ दिया और गंभीरता से अगर वो चल रहे हैं भक्ति पथ पर और उनके शब्दों से भी, तो ऐसे में किसी के बारे में फिर शब्द नहीं निकाल सकते बिना जाने, बिना प्रमाण के आधार पर। कहते हैं हाँ ठीक। कई बार कोई लोग गलत प्रचार भी करने लगते हैं बिना, और उन्हें ब्रह्म संबंधी प्रत्येक वस्तु का पूर्ण ज्ञान रहता है। फिर जिसके कलमश एक धुल जाते हैं सारे कलमश पूरी तरह से, जो कृष्ण भावना भावित हो गया, तो परिणाम में प्रभुपाद जी कहते हैं उन्हें ब्रह्म संबंधी जो प्रत्येक वस्तु है उसका पूर्ण ज्ञान फिर रहता है, ब्रह्म संबंधी प्रत्येक वस्तु कि जो भी वो व्यवहार कर रहे हैं, जिस भी परिस्थितियों में, जिस भी जगह पर हैं, समय काल परिस्थिति, उसमें हर समय उन्हें ये बात समझ रहती है कि भगवान हर जगह है और मेरी हर तरह से रक्षा करेंगे। कृष्ण भावना भावित व्यक्ति यह भली भांति समझ सकता है कि कृष्ण में द्वैत है। कृष्ण में द्वैत क्या है? एक साथ में एकता तथा भिन्नता। जो पहले भी उदाहरण प्रभुपाद जी ने दिया, सूर्य और सूर्य की किरणें, उनमें एकता भी है कि किरणें सूर्य के बिना उनका कोई अपना वही नहीं है, अस्तित्व नहीं है सूर्य किरणों का। लेकिन सूर्य किरणें सूर्य भी नहीं है, आप किरणों को सूर्य नहीं कह सकते। तो यहाँ पर यही बात को बताया जा रहा है कि जो कृष्ण भावना से भावित व्यक्ति है वो भली भांति अच्छे से इसे समझ सकता है कि कृष्ण में द्वैत है, कि हम कृष्ण से अलग हैं।
भगवान कृष्ण अगर परमा, परम आत्मा है तो हम जीव आत्मा हैं। हम बराबरी नहीं कर सकते उनकी। और फिर आखिर में वर्णन है, प्रभुपाद जी कहते हैं कि ऐसे दिव्य ज्ञान से युक्त होकर कि वह मुक्ति पथ पर सुस्थिर प्रगति कर सकता है। मुक्ति पथ पर बड़े पूर्णतया स्थिरता पूर्वक प्रगति कर सकता है। कौन? जो कृष्ण भावना से भावित है, जो भली प्रकार इसको समझ पाता है कि सब एक साथ एकता और भिन्नता। तो ये आज के इस श्लोक से शिक्षा लेनी चाहिए भगवान कृष्ण के कि हमें गंभीरता पूर्वक बुद्धि, मन, श्रद्धा और शरण भगवान श्री कृष्ण में स्थिर करनी है। और अगर ऐसा करने में हम आखिरी श्वास तक भी अगर रेडी कर गए, अपने को तैयार कर लिया तो भगवत प्राप्ति हो जाएगी। भगवान श्री कृष्ण की वाणी भगवत गीता की जय, श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय, जगत श्रील प्रभुपाद महाराज की जय, श्री गुरु महाराज की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय।